नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल अन्वित शिक्षा पर। आज हम तीनों यानी मैं आप और अन्वित शिक्षा मिलकर करने वाले हैं class 11 hindi अंतरा गद्य खंड टर्म टू का चैप्टर jyotiba fule, जिसकी लेखिका हैं sudha arora जी, जो आपको आपकी स्क्रीन पर नजर आ रही हैं। बहुत ही बढ़िया चैप्टर सुधा जी ने लिखा है jyotiba fule और उनकी पत्नी सावित्रीबाई फुले जी के बारे में। बहुत कुछ किया है jyotiba fule और उनकी पत्नी जी ने। हमारे समाज सुधार में उनका बहुत बड़ा योगदान है। बहुत सारी कुरीतियों को उन्होंने दूर करने में मदद की। दोस्तों, इस वीडियो में हम जो करने वाले हैं वो इस चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करने वाले हैं। Important as in important for exam, ठीक है। एमसीक्यू से लेकर आपके एमसीक्यूज, डिस्क्रिप्टिव और साथ ही साथ एनसीईआरटी के क्वेश्चन आंसर्स भी आपको इस वीडियो में मिलेंगे। अगर आपने ये वीडियो कंप्लीट कर लिया तो आपको इस चैप्टर के लिए कहीं और से कोई भी क्वेश्चन पढ़ने की ज़रूरत नहीं। ये वीडियो आपका पूरा चैप्टर कवर करता है, इससे बाहर कोई क्वेश्चन आपका एग्जाम में नहीं आएगा। इसके अलावा अगर आपको इस चैप्टर के की नोट्स भी चाहिए, इस चैप्टर की समरी और इसके बहुत इंपॉर्टेंट की नोट्स, तो अपनी उस वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर इस चैप्टर के की नोट्स भी देख सकते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं। सबसे पहले बात एमसीक्यू क्वेश्चन आंसर्स की। पहले एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन आंसर करेंगे। पहला क्वेश्चन, सामाजिक विकास और बदलाव के आंदोलन में किसका नाम शुमार नहीं किया गया है? किसका नाम शुमार नहीं किया गया था? इसमें आपका नहीं शुमार किया गया महात्मा jyotiba fule जी का। इन्हें समाज सुधारकों में नहीं गिना जाता। क्यों नहीं गिना जाता, इसका कारण भी हम आगे पढ़ेंगे। jyotiba fule के अनुसार एक आदर्श परिवार कैसा होना चाहिए? तो अगर आपने चैप्टर रीड किया है तो आपने ज़रूर पढ़ा होगा कि वो कहते थे पिता बौद्ध होने चाहिए, माता ईसाई और बेटा सत्यधर्मी, यानी कि उपयुक्त सभी। आदर्श परिवार कैसा होना चाहिए? उपयुक्त सभी चीज़ें उसमें होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर थ्री, महात्मा jyotiba fule किसे एक दूसरे का पूरक मानते थे? वर्ग को, जाति को, वर्ग व्यवस्था को या सभी को? सभी को। वो मानते थे कि सभी एक दूसरे के पूरक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, jyotiba fule का विवाह कब हुआ था? वन सेकेंड, तो jyotiba fule जी का विवाह हुआ था आपका 1840 में, सन 1840। नेक्स्ट क्वेश्चन, jyotiba fule ने स्त्री को समानता दिलाने के लिए सबसे पहले क्या किया था? उन्होंने नई विवाह विधि की रचना की थी जिसे मंगलाष्टक भी कहा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, सावित्रीबाई कहाँ से थी? सावित्रीबाई यानी jyotiba fule जी की पत्नी, तो ये थी आपके महाराष्ट्र की।
Next question, question number seven, Jyotiba और सावित्रीबाई को अपना मिशन पूरा करने में कितना समय लगा? तो ये आपका पचास वर्ष, यानी कि jyotiba fule जी और उनकी पत्नी सावित्रीबाई फुले जी ने अपनी उम्र का एक लंबा हिस्सा अपने उद्देश्यों को पूरा करने में बिता दिया। पचास वर्ष एक बहुत लंबा समय होता है। भारत की पहली महिला शिक्षिका कौन थी? मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपके, न सिर्फ हिंदी के लिए बल्कि जीके में भी अक्सर पूछा जाता है कि भारत की पहली महिला शिक्षिका कौन थी। तो ये थी आपकी Savitribai Phule ji. Next question, question number nine, स्त्री शिक्षा के समर्थक jyotiba fule जी ने पहले किसको शिक्षित किया था? तो इन्होंने सबसे पहले अपनी पत्नी सावित्री जी को शिक्षित किया था, सावित्रीबाई जी। jyotiba fule जी को महात्मा जी की उपाधि कब दी जा रही थी, जो इन्होंने स्वीकार नहीं की थी? ये दी जा रही थी अठारह अठारह सौ अट्ठासी में। इसे आप ऐसे भी याद कर सकते हैं, वन ट्रिपल एट, अट्ठारह सौ अट्ठासी। कक्षा ग्यारह, सावित्री, क्वेश्चन इलेवन, सावित्रीबाई शादी के समय पढ़ी लिखी नहीं थी, इसका क्या कारण था? पिछड़ा वर्ग होना, स्त्री होना, स्कूल में जाना मना था या सभी? तो ये सभी कारण थे जिसकी वजह से उन्हें नहीं पढ़ाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, jyotiba fule ने अपनी पत्नी सावित्री को क्या क्या सिखाया? मराठी, फ्रेंच या मैथिली या फिर सभी? तो इन्होंने अपनी पत्नी को मराठी भाषा और साथ ही साथ अंग्रेजी भाषा भी सिखाई थी, लेकिन ऑप्शन के हिसाब से मराठी सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, शादी के समय jyotiba fule की उम्र कितनी थी? तो ये थी बारह साल। ज्योतिबा जी की उम्र बारह साल थी। सावित्रीबाई फुले का जन्म कब हुआ था? इनका जन्म हुआ था तीन जनवरी अठारह सौ इकतीस को। नेक्स्ट क्वेश्चन, पुणे में निम्न वर्ग की बालिकाओं के लिए सबसे पहले पाठशाला कब खोली गई? पुणे में निम्न वर्ग की बालिकाओं के लिए सबसे पहले पाठशाला कब खोली गई? तो ये आपकी खोली गई थी चौदह जनवरी अठारह सौ अड़तालीस को। नेक्स्ट क्वेश्चन, jyotiba fule जी के पिता का नाम क्या था? इनके पिता का नाम था धर्मभीरू। नेक्स्ट क्वेश्चन, jyotiba fule का नाम समाज सुधारकों में क्यों शुमार नहीं किया गया? दोस्तों इसमें, इस क्वेश्चंस में, इस वीडियो में कहीं कहीं आपको टाइपिंग मिस्टेक भी मिलेगी जो हिंदी में अंडरस्टूड है, अक्सर टाइपिंग मिस्टेक्स हो जाती हैं। ये सुधार नहीं है, ये शुमार शब्द है, क्यों शुमार नहीं किया गया, यानी कि क्यों शामिल नहीं किया गया। इसी तरह यहाँ पर बताने नहीं है, यहाँ पर बनाने शब्द है।
क्यों इनका नाम समाज सुधारकों में शामिल नहीं किया गया? क्योंकि सूची को बनाने वाले लोग जो थे वो उच्च वर्ग के थे और क्योंकि ज्योतिबा जी निम्न वर्ग से संबंध रखते थे इसलिए इनके नाम को सूची से हटा दिया गया। शादी के समय सावित्रीबाई की उम्र क्या थी? अभी हमने पीछे पढ़ी थी ज्योतिबा जी की उम्र, उनकी उम्र 12 साल थी और सावित्री जी की उम्र 9 साल थी। क्वेश्चन नंबर 19, लाट साहब के कहने पर इस तरह रास्ते में घूमते हुए खाना अच्छी बात नहीं, तो सावित्रीबाई ने क्या किया? झपट लगा दिया, बुरा भला कहने लगी, हाथ का खाना फेंक दिया या सभी? तो उन्होंने हाथ का खाना फेंक दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये तो थे आपके एमसीक्यूज। अब हम चलेंगे आपके लघु अति लघु उत्तरीय प्रश्न यानी कि एक नंबर के क्वेश्चन से लेकर आपके दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों तक, यानी कि आपके पाँच नंबर तक के क्वेश्चन तक। तो शुरू करते हैं। पहले अति लघु उत्तरीय प्रश्न आपकी स्क्रीन पर। jyotiba fule की शादी कब और किससे हुई थी? तो jyotiba fule जी की शादी जो है वो 1840 में सावित्रीबाई फुले जी से हुई थी। सामाजिक विकास और बदलाव के आंदोलन में किस महापुरुष का नाम नहीं है? jyotiba fule जी का नाम इसमें नहीं है और हमने पीछे कारण भी पढ़ा कि क्यों नहीं है। 1833 में jyotiba fule ने कौन सी किताब लिखी थी? jyotiba fule ने शेतकऱ्याचा आसूड नामक पुस्तक लिखी थी। jyotiba fule को महात्मा की उपाधि कब दी गई? महात्मा की उपाधि ने 1888 में दी गई थी, लेकिन इन्होंने ली नहीं थी। आदर्श परिवार क्या है? jyotiba fule जी के अनुसार आदर्श परिवार वह है जिसमें पिता बौद्ध धर्म का हो, माता ईसाई धर्म की, बेटी मुस्लिम धर्म की और बेटा सत्यधर्मी धर्म को मानता हो। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन, मंगलाष्टक क्या है? jyotiba fule द्वारा खोजी गई नई शादी की एक विधि है जिसमें एक वधू, ये वधू नहीं आएगा, ये वर आएगा यहाँ पर, जिसमें एक वर अपनी स्त्री को वचन देता है कि वह उसे अधिकार और स्वतंत्रता देगा। ये होता है मंगलाष्टक। ठीक है, यानी कि ये शादी की एक नई विधि है जिसमें पुरुष जो है वो स्त्री को वचन देता है कि वो उसे अपने बराबर ही अधिकार और समानता देगा। ये क्वेश्चन तो रिपीट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, उन किताबों के नाम बताएं जिनमें jyotiba fule के मौलिक विचार सम्मिलित हैं। तो इन किताबों के नाम हमें बताने हैं। jyotiba fule के मौलिक विचार गुलामगिरी, सार्वजनिक सत्यधर्म और किसानों का प्रतिशोध, इन तीन पुस्तकों में सम्मिलित हैं। कौन कौन सी तीन पुस्तकें हैं? गुलामगिरी, सार्वजनिक सत्यधर्म और किसानों का प्रतिशोध। कन्याशाला के बारे में बताएं। पहली कन्याशाला की स्थापना 14 जनवरी 1848 को पुणे में हुई थी। पूरे भारत में ये पहली पाठशाला थी जिसमें लड़कियों को शिक्षा, जिसे लड़कियों को शिक्षा देने के लिए स्थापित किया गया था। एक के बाद एक कन्या पाठशाला खोलने में jyotiba fule और सावित्रीबाई को कई बहिष्कार और व्यवधानों का भी सामना करना पड़ा था, लेकिन फिर भी इन्होंने लड़कियों के लिए पाठशालाएं खोली थी।
क्वेश्चन नंबर नाइन, सत्य शोधक समाज की क्या की ज़रूरत क्यों पड़ी? jyotiba fule को सामाजिक मूल्य की शिक्षा सुधारक नहीं थे, वो कोई सामाजिक मूल्य के शिक्षा सुधारक नहीं थे। उन्होंने पूंजीवादी और पुरोहितवादी मानसिकता वाले लोगों के लिए सत्यशोधक समाज की स्थापना की थी। सत्यशोधक समाज का उद्देश्य रूढ़िवादिता को फैलाने से रोकना था। ठीक है, इन्होंने लोगों की मानसिकता बदलने के लिए सत्यशोधक समाज की स्थापना की थी, जो पूंजीवादी लोग और जो पुरोहित लोग थे। महात्मा की उपाधि मिलने पर jyotiba fule ने क्या कहा? जब इन्हें महात्मा की उपाधि दी जा रही थी, महात्मा की उपाधि मिलने के बाद jyotiba fule ने कहा, मुझे महात्मा कहकर मेरे संघर्षों को पूर्ण विराम मत दीजिए, यानी कि मुझे महात्मा बनाकर मेरे आंदोलन को, मेरे संघर्षों को मत रोकिए। उन्होंने यह भी कहा, जब कोई इंसान महान बनता है तब उसका संघर्ष खत्म हो जाता है। इसलिए वे कहते हैं कि आप मुझे साधारण मनुष्य ही समझें, उनसे अलग ना समझें, मुझे महात्मा ना बनाएं, मुझे संघर्ष करने दें। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय समाज में शोषण और स्त्रियों के दमन के बारे में बताएं। भारतीय समाज में किस तरह से स्त्रियों का शोषण होता आया है। भारत के इतिहास में ब्राह्मण है ना सिर्फ शूद्र के साथ बल्कि स्त्रियों के साथ भी बहुत बुरा किया है, उनका शोषण किया है। वह स्त्रियों को शिक्षा से दूर रखते थे, पर प्राचीन समय की बात है। हम उनको एक वस्तु के अलावा और कुछ नहीं समझते थे। ठीक है, इनको शिक्षा से दूर रखा जाता था, उनको वस्तु के अलावा कुछ नहीं सम, समझा जाता था। स्त्रियों को एक गुलाम माना जाता था। ब्राह्मण समाज शूद्र के साथ छुआछूत जैसी निम्न कोटि की हरकतें करते थे और उनके साथ जानवरों से भी बदतर व्यवहार किया जाता था। फुले दंपति को कैसे विरोधों का सामना करना पड़ा? फुले दंपति ने स्त्रियों की शिक्षा और दलितों के उद्धार के लिए कई कदम उठाए और इस वजह से उन्हें कई लड़ाइयाँ भी लड़नी पड़ी। उन्होंने लड़कियों के लिए कन्याशाला की स्थापना की जिसमें बस लड़कियाँ शिक्षा प्राप्त कर सकती थीं। इस वजह से jyotiba fule और सावित्रीबाई फुले को बहिष्कारों का सामना भी करना पड़ा। रिश्तेदारों के दबाव में आकर ज्योतिबा के पिता ने अपने बहू और बेटे को घर से जाने के लिए भी कह दिया, यानी कि बाहर तो बाहर उन्हें अपने घर में भी इस तरह का बहिष्कार जो है वो। सावित्री भी अपने घर से पाठशाला के लिए जब निकलती थी तो लोग उनके साथ भी बुरा व्यवहार करते थे, उन्हें गालियाँ देना, उन पर पत्थर फेंकना। इसके बाद भी उन दोनों ने हार नहीं मानी और एक साथ मिलकर 1840 से 1890 के बीच अपने मिशन को पूरा किया। यानी कि देखिए कितना बड़ा बहिष्कार और कितना मानसिक उन्हें दबाव झेलना पड़ा कि अपने ही घर के लोगों ने उन्हें सपोर्ट नहीं किया, अपने ही परिवार के लोगों ने घर से बाहर निकालने पर तुले रहे, बाहर के लोगों ने उन्हें गालियाँ दी, पत्थर तक फेंके, लेकिन फिर भी उन लोगों ने हार नहीं मानी और लगातार समाज सुधार के लिए काम करते रहे। हम नमन करते हैं ऐसे दंपत्ति को।
नेक्स्ट क्वेश्चन, ज्योतिबा के दाम्पत्य जीवन से सीख लेने वाली बातों पर प्रकाश डालें। जैसा कि मैंने कहा कि कुछ कुछ टाइपिंग मिस्टेक्स भी आपको यहाँ मिलेंगी, जैसे ये गाड़ियाँ शब्द यहाँ नहीं है। सीख लेने वाली बातों पर प्रकाश डालें। हमें क्या क्या सीख लेनी चाहिए इन लोगों से। फुले दंपतियों के जीवन से हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। इन दोनों ने मिलकर बरसों पुरानी कुरीतियों को ख़त्म किया तथा स्त्रियों के लिए पाठशाला की स्थापना की और शूद्र को हक दिलाने का कार्य भी इन्होंने किया। ठीक है, पुरानी कुरीतियों को ख़त्म किया, पाठशाला की स्थापना की, शूद्रों को उनका हक दिलाया। फुले दंपति एक आदर्श दंपति है, उनके दाम्पत्य जीवन से हमें सीख लेनी चाहिए। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि आजकल के प्रतिष्ठित दंपति एक साथ रहने के बाद कुछ समय बाद अलग हो जाते हैं, परंतु jyotiba fule और सावित्रीबाई जी ने अपने जीवन को एक दूसरे के लिए समर्पित कर दिया था और बहुत छोटी सी उम्र में दोनों एक साथ हो गए थे। बारह वर्ष और नौ वर्ष की उम्र में दोनों का विवाह कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, फुले दंपति के प्रयासों का समाज पर क्या असर पड़ा? तो 50 साल यानी कि 1840 से 1890 तक फुले दंपति ने समाज में फैली कुरीतियों जैसे कि महिलाओं की शिक्षा, ढोंग आदि का सामना किया और उसमें विजय भी प्राप्त की। इसी वजह से कुछ स्त्रियां शिक्षा के क्षेत्र में भी आगे बढ़ पाई। उन्हें मंगलाष्टक व्यवहार की नई विधि भी बना ली और उसे स्थापित किया। उन्होंने ब्राह्मणवाद और पुरोहितों का विरोध भी किया, मंगलाष्टक भी बनाया जो कि शादी की एक विधि है, और स्त्रियों को घरेलू हिंसा से भी आज़ादी प्रदान की और साथ ही साथ शूद्रों को भी न्याय दिलाया। नेक्स्ट क्वेश्चन, शादी के विषय में jyotiba fule द्वारा किए गए बदलावों पर प्रकाश डालें। शादी के विषय में इन्होंने क्या किया था? jyotiba fule ने नई विवाह नीति की रचना की, जैसा कि हमने पढ़ा था मंगलाष्टक। तो उन्होंने उस विवाह नीति से ब्राह्मणवाद को पूरी तरह से हटा दिया और मंगलाष्टक विवाह का आयोजन किया। वे चाहते थे कि विवाह प्रणाली से सुरेश प्रधान और स्त्री गुलामगिरी का अंत हो जाए, इसलिए उन्होंने एक नई नीति बनाने पर जोर दिया। jyotiba fule ने जिस मंगलाष्टक की रचना की उसमें वधू वर से कहती है, स्वतंत्रता का अभाव अमित स्त्रियों को है ही नहीं, इस बार की आज शपथ लो कि स्त्री को उसका अधिकार दोगे और उसे अपनी स्वतंत्रता का अभाव पूरा करने दोगे। राइट। मंगलाष्टक की जिस विधि की इन्होंने रचना की थी, इसमें जो स्त्री है वो पुरुष से मांग करती है, पुरुष से वादा लेती है कि आप वादा करें कि आप मुझे स्त्री के सभी अधिकार दोगे, आप मुझे अपने समान समझोगे। शिक्षा के क्षेत्र में ज्योतिबा जी के योगदान को आप बताएं। शिक्षा के क्षेत्र में इनका योगदान, jyotiba fule ने शिक्षा के क्षेत्र में शूद्र जाति को पढ़ने के लिए प्रेरित किया, पहला योगदान। ब्राह्मण समाज की नीति का अंत हो गया। ब्राह्मण समाज जो वेदों पर अपना अधिकार समझते थे, परंतु स्थिति जो है वो बदल गई। वेदों का ज्ञान जो है वो शूद्रों के पास भी होने लगा। उन्होंने न सिर्फ शूद्रों के लिए बल्कि स्त्रियों के लिए भी शिक्षा की व्यवस्था की और उन्होंने ये बार बार कहा कि शिक्षा पर सबका समान रूप से अधिकार है।
बहुत कुछ किया इन्होंने, नमन करते हैं हम इनके प्रयासों को। jyotiba fule के व्यक्तिगत जीवन पर प्रकाश डालें तो ज्योति, ये भी एक नंबर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। jyotiba fule जी का पूरा नाम क्या था? ज्योतिराव गोविंदराव फुले। इनका जन्म 11 अप्रैल 1827 को हुआ था। वो एक समाज सेवी, प्रबोधक, क्रांतिकारी लेखक थे। उन्हें महात्मा की उपाधि भी प्राप्त हुई थी। उन्होंने समाज में फैली कुरीतियों का अंत भी किया था और समाज को एक नई दिशा भी प्रदान की थी। उन्होंने स्त्रियों और शूद्रों के लिए एक नए मिशन को शुरू किया था। हर समाज में पहले स्त्रियों को शिक्षा प्रदान नहीं की जाती थी, बाल विवाह को प्रोत्साहन दिया जाता था और शूद्रों के साथ जानवरों से भी बदतर व्यवहार किया जाता था। उन्होंने ऐसी कुरीतियों का बहिष्कार किया और भारत को एक दिशा प्रदान की। उनका विवाह सावित्रीबाई फुले नामक स्त्री से हुआ था। उन्होंने अपनी पत्नी को शिक्षा प्रदान करके सावित्रीबाई फुले को भारत की प्रथम अध्यापिका बनाया। उनका निधन 28 नवंबर 1890 को हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, महिलाओं की स्वतंत्रता का उनकी शादी से क्या संबंध है, टिप्पणी करें। भारतीय इतिहास के 3000 साल वैसा ही करना पड़ता था। उनके अनुसार खाना पीना, चलना, सोना, इससे अधिक स्त्री को कभी स्वतंत्रता नहीं मिली। इसलिए jyotiba fule ने ऐसी प्रथा का बहिष्कार करने पर जोर दिया। उन्होंने विवाह की पुरानी विचारधारा को बदलकर नई विचारधारा की स्थापना की। उन्होंने पुरुष वर्ग से कहा कि तुम भी ये शपथ लो कि स्त्री को जो है वो तुम उसकी स्वतंत्रता दिलाओगे, उसकी समानता दिलाओगे और उसे अपने बराबर समझोगे। ठीक है, उन्होंने पुरुष वर्ग से कहा कि तुम भी स्त्रियों का सम्मान करना सीखो। ये एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इसे भी आप इम्पोर्टेंट समझ कर ही याद करें, वाकई में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सावित्रीबाई फुले के बचपन में क्या घटना घटित हुई थी? सावित्रीबाई फुले की बचपन से ही रुचि जो थी वो शिक्षा के क्षेत्र में थी। ठीक है, उनके जीवन में एक बार बहुत ही घटित एक घटना हुई। लगभग छः सात साल की उम्र में वो अकेली बाजार में घूमने जाया करती थी। उन्होंने देखा कि एक पेड़ के नीचे कुछ स्त्री और पुरुष हैं जो गाना गा रहे हैं। एक लाट साहब वहीं पास से जा रहे थे। उन्होंने उससे कहा कि रास्ते में खाते खाते घूमना अच्छी बात नहीं है। यह सुनते ही सावित्रीबाई ने अपने हाथ का खाना फेंक दिया। लाट साहब ने उससे कहा कि तुम बहुत अच्छी लड़की हो। उन्होंने उसे एक पुस्तक दे दी और कहा, ये पुस्तक बहुत अच्छी है, इसे पढ़ना और अगर तुम ना कर सको तो इसका चित्र तुम्हें बहुत अच्छा लगेगा। ठीक है, जब सावित्रीबाई जी जो है वो बाजार में घूम रही थी तब एक पुरुष ने उन्हें एक पुस्तक दी और कहा कि तुम इसे पढ़ना। साथ में उन्होंने ये भी कहा कि अगर तुम पढ़ ना सको तो इसके चित्र ही देख लेना, वो तुम्हें बहुत अच्छे लगेंगे। सावित्री बाई ले, बुक लेकर, ये भी गलत प्रिंट हो रखा है, पुस्तक लेकर अपने घर पहुंची और अपने पिता को वापस आकर दिखाई। तो उनके पिता जो थे वो बहुत क्रोधित हो गए और उस पुस्तक को कूड़ेदान में फेंक दिया। इसमें बहुत सारी प्रिंटिंग मिस्टेक है दोस्तों, तो आप प्लीज़ खुद से समझने की कोशिश करें।
ठीक है, उनके पिता जो थे वो बहुत क्रोधित हो गए, पुस्तक को लेकर कूड़ेदान में फेंक दिया और कहा कि ऐसी चीज़ों से तुम भ्रष्ट हो जाओगी और अपने समाज को और हमारे परिवार को भी भ्रष्ट कर दोगी। यानी कि पुस्तकों से इतनी एलर्जी थी उनके पिता को, इतनी परेशानी थी कि पुस्तकों को वही समझते थे कि अगर स्त्री ने पुस्तक पढ़ ली तो वो भ्रष्ट हो जाएगी। चलिए दोस्तों, ये हैं अब आपके एनसीईआरटी के क्वेश्चन आंसर्स, यानी कि आपकी किताब में जो दिए गए हैं। एनसीईआरटी में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं मैंने वही लिया है। उसमें तो बहुत सारे क्वेश्चन दिए गए हैं, लेकिन उसमें भी जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स हैं मैंने उन्हीं को इस वीडियो में शुमार किया है। तो देखते हैं पहला क्वेश्चन, jyotiba fule का नाम समाज सुधारकों की सूची में शुमार क्यों नहीं किया गया, तर्क सहित बताइए। तो क्यों नहीं किया गया jyotiba fule का नाम? क्योंकि इस सूची के निर्धारणकर्ता उच्च वर्गीय समाज का प्रतिनिधित्व करते थे, जिसका jyotiba fule विरोध करते थे। ठीक है, उच्च वर्गीय यानी ब्राह्मण वर्ग जो थे, जो सूची बनाई थी समाज सुधारकों की, वो उच्च वर्ग के लोगों ने बनाई थी, जिनका jyotiba fule अक्सर विरोध किया करते थे। ब्राह्मण होते हुए भी वे हमेशा ब्राह्मण समाज में व्याप्त आडंबरों और रूढ़ियों का विरोध करते थे। वे सभी को समान अधिकार देने के समर्थक थे। महात्मा फुले के अनुसार शासक और धर्म के ठेकेदार आपस में मिलकर प्रशासन चलाते हैं, इसलिए विशेष वर्गों और स्त्रियों को मिलकर प्रशासन व्यवस्था के विरुद्ध आंदोलन चलाना चाहिए। ओके, आपको पक्ष भी बताना और विपक्ष भी। तो क्या कहा था jyotiba fule जी ने आदर्श परिवार के बारे में? पहले पक्ष हम पढ़ लेते हैं। jyotiba fule के विचार अपने समय के रूढ़िवादी समाज और शिक्षा से बहुत आगे थे। उनके विचारों में आदर्श परिवार वह परिवार होता है जिसमें पिता बोध होना चाहिए, अर्थात परिवार का मुखिया सबको समझने वाला होना चाहिए, माता ईसाई होनी चाहिए, अर्थात माँ मरियम की तरह दुख सहन करके अपने बच्चों को अच्छे बुरे का ज्ञान देने वाली होनी चाहिए, बेटी मुसलमान होनी चाहिए जो बिना भेदभाव के सभी का दुख दर्द समझे, और बेटा सत्यधर्मी होना चाहिए। यानी परिवार ऐसा होना चाहिए जिसमें धार्मिक भेदभाव ना हो, सब में त्याग की भावना हो ताकि परिवार का कल्याण हो सके। ये तो हुए आपके पक्ष में तर्क। अब हम बात करेंगे विपक्ष की कि क्यों ऐसा परिवार नहीं होना चाहिए। परिवार को धार्मिक नज़रिए से नहीं देखा जाना चाहिए। केवल धर्म के आधार पर किसी परिवार की नींव नहीं रखी जा सकती। परिवार में विद्यमान लोगों में आपसी प्रेम, एकता, आपसी समझ, समन्वय की भावना इत्यादि होनी चाहिए। किसी परिवार के मध्य अगर ये नहीं है तो उसे आदर्श परिवार नहीं कहा जा सकता। ये है आपके विपक्ष में तर्क। क्वेश्चन नंबर फोर, स्त्री समानता को प्रतिष्ठित करने के लिए jyotiba fule के अनुसार क्या क्या होना चाहिए? jyotiba fule जी ने क्या कहा कि किस तरह से स्त्री समानता को प्रतिष्ठित किया जा सकता है? स्त्री समानता को प्रतिष्ठित करने के लिए फुले जी के अनुसार स्त्रियों को भी पुरुषों के समान शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार होना चाहिए, पहला पॉइंट। स्त्रियों को पुरुषों के समान जीने का अधिकार होना चाहिए, स्वतंत्रता पूर्वक रहने का अधिकार होना चाहिए। विवाह के समय बोले जाने वाले मंत्रों में ब्राह्मणों का स्थान समाप्त हो जाना चाहिए और ऐसे वचन बुलवाने चाहिए जिसमें दोनों के अधिकार हों। ऐसे वचनों को स्थान नहीं देना चाहिए जिसमें पुरुष को मनमानी करने का अधिकार मिले और स्त्री को गुलामी करने का, राइट। सावित्रीबाई के जीवन में क्रांतिकारी परिवर्तन किस प्रकार आया, क्रमबद्ध रूप में लिखिए।
सबसे पहले उनके पिता जो थे, सॉरी उनके पति jyotiba fule ने सबसे पहले उन्हें पढ़ाना आरंभ किया और मराठी और अंग्रेजी भाषाओं की शिक्षा दिलवाई। ये भी आपसे एक नंबर में पूछा जाता है कि jyotiba fule जी ने अपनी पत्नी को किन भाषाओं की शिक्षा दी थी। इसके पश्चात उन्होंने अपने साथ लाई ईसाई पुस्तक को पढ़ा। अपने पति के साथ उन्होंने पहले कन्या विद्यालय की स्थापना की। विद्यालय खोलने के कारण उन्हें सास और ससुर ने घर से भी निकाल दिया और इसके बाद इन लोगों ने शूद्र जाति, व्हाट हैपेंड, इसके बाद इन लोगों ने शूद्र जाति के लिए निडर होकर कार्य करना आरंभ किया। राइट, इतने सारे काम इन दोनों ने मिलकर किए। नेक्स्ट क्वेश्चन, पंक्तियों का आशय स्पष्ट कीजिए। सच का सबेरा होते ही वे डूब गए, विद्या शूद्रों के घर चली गई, भूदेव शर्मा गए। jyotiba fule कहते हैं कि सब जब से शूद्र जाति वाले लोगों ने शिक्षा के महत्व को समझकर शिक्षा ग्रहण करना आरंभ किया, तब से ब्राह्मण समाज का अंत हो गया। वेदों के नाम पर इन्होंने समाज के अन्य लोगों को दबा कर रखा हुआ था, लेकिन आज स्थिति बदल गई है। वेदों का महत्व समाप्त हो गया है। शूद्रों के पास ज्ञान की शक्ति देखकर ब्राह्मण समाज लज्जित हो गया है। इतने वर्षों से उन्होंने जो अपना अधिकार बनाए रखा था वो अब नहीं रहा। शिक्षा का अधिकार सब के लिए है और अब सब उसका फ़ायदा उठा रहे हैं। इस शोषण व्यवस्था के खिलाफ दलितों के अलावा स्त्रियों को भी आंदोलन करना चाहिए। इसमें jyotiba fule जी कहते हैं कि सदियों से ब्राह्मण समाज ने शूद्रों के साथ शूद्रों के साथ साथ स्त्रियों का भी शोषण किया है। उन्होंने स्त्रियों को कभी सिर सिर उठाने ही नहीं दिया। पत्नी धर्म के नाम पर उन्हें गुलाम बनाकर रखा। शूद्रों के अतिरिक्त स्त्रियों को भी अपने अधिकारों के लिए ब्राह्मण समाज का विरोध करना चाहिए, तभी वे अपने अधिकार पा सकती हैं। नेक्स्ट स्लाइड। ये है आपका अपना चैनल अन्वित शिक्षा। लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब तो ज़रूर करें ताकि इसी तरह का Study Material, इसी तरह के नोट्स, आपके आगे होने वाले एग्जाम, उनके model test paper, question papers, उनके आंसर कीज़ और साथ ही साथ सीबीएसई से आने वाली अपडेट्स भी आपको इंस्टेंटली मिल सकें। इसलिए आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और मेरे साथ इसी तरह से जुड़े रहें। और अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, साथियों के साथ, क्लासमेट्स के साथ और मेरे साथ जुड़े रहें। Thank you.